हेलो एवरीवन, मैं हूं बलराम मिश्रा और आज हम लोग पढ़ने वाले tan इनवर्स ऑफ एक्स के बारे में। तो अगर हम लोग tan x के कर्व को देखें तो tan x का कर्व हमारा कुछ ऐसा होता है, ठीक है। तो हमें पता है कि किसी भी फंक्शन का इनवर्स हम तभी फाइंड कर सकते हैं जब वो हमारा वन वन हो एंड ऑन टू हो। तो यहाँ पे अगर हम लोग इसको चेक करेंगे, अगर हम लोग एक्स एक्सिस के पैरेलल कोई भी लाइन ड्रॉ करें, एक्स एक्सिस के पैरेलल अगर हम लोग कोई भी लाइन ड्रॉ करें तो हम लोग दिख रहा है हमें कि यहाँ पे ये जो ग्राफ है उसको एक्स एक्सिस का पैरेलल लाइन एक से ज़्यादा पॉइंट पे कट कर रहा है, ठीक है। तो ये हमारा मेनी वन है। तो सबसे पहले इसका इन्वर्स हम लोग तभी फाइंड कर सकते हैं जब ये हमारा वन वन हो। तो अगर हम लोग ये हमारा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में जो ग्राफ है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में जो ग्राफ है, इसके अलावा अगर बाकी के पार्ट को अगर हम लोग हटा देते हैं, ठीक है, बाकी के पार्ट को अगर हम लोग रिमूव कर दे तो अब हमें दिख रहा है कि जो भी एक्स एक्सिस के पैरेलल लाइन है वो हमारे कर्व को एक ही पॉइंट पे कट कर रहा है। तो ये अब हमारा क्या हो जाएगा, वन वन हो जाएगा। ऑन टू ये है क्योंकि ये माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक जा रहा है और इसका रेंज हमारा आर है, तो ये हमारा ऑन टू है। तो अब अगर हम लोग माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में ले तो ये हमारा वन वन और ऑन टू दोनों हो जा रहा है। तो अब हम लोग इसका इन्वर्स फाइंड कर सकते हैं। मतलब हम लोग क्या बोल सकते हैं, ये जो एफ है हमारा, ये हमारा क्या होना चाहिए, minus pi by two to pi by two से लेके आर तक, ठीक है। अब अगर हम लोग इसका इन्वर्स फाइंड करते, ठीक है, अगर हम लोग tan-1X का बात करें, अगर हम लोग tan-1X का बात करें, इस फंक्शन के इन्वर्स की बात करें, तो ये जो हमारा एफ इनवर्स एक्स है, एफ इनवर्स एक्स है जो अगर हमारा tan-1X है, ठीक है, अगर हम लोग इसको जी एक्स मानते हैं, ये अगर हमारा एक फंक्शन है जी एक्स जो कि है tan इनवर्स ऑफ एक्स, ठीक है, ये हमारा एक फंक्शन है जी एक्स जो अगर हमारा tan-1X है, तो अब इसका डोमेन हमारा क्या होगा, यहाँ पे जो हमारा tan x का रेंज है वो हमारा इसका क्या हो जाएगा, डोमेन हो जाएगा। और ये जो हमारा tan x का डोमेन है वो हमारा इसका क्या हो जाएगा, रेंज हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो हमारा tan-1X है इसका डोमेन हमारा क्या होगा, आर, और रेंज क्या होगा, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। अब अगर हम लोग tan-1X के ग्राफ की बात करें तो हमें पता है कि किसी भी फंक्शन का जो इनवर्स होता है उसका जो ग्राफ होता है हमारा वो y equal to x line के अबाउट क्या होता है, मिरर इमेज होता है। तो अगर हम लोग tan x की बात करें माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में, तो ये जो हमारा ब्लू से ड्रॉ किया हुआ है ये हमारा tan x का ग्राफ है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में। अब अगर हम एक y equal to x line draw किए और इसके अबाउट मिरर इमेज लिए तो हमारा इस पार्ट का मिरर इमेज इधर आएगा और इस पार्ट का मिरर इमेज हमारा इधर आएगा, ठीक है। यहाँ पे हमें ये x equal to pi by two line को टच कर रहा है तो ये यहाँ पे y equal to pi by two line को टच करते हुए दिखेगा, और यहाँ पे ये x equal to minus pi by two line को टच कर रहा है तो यहाँ पे हमें y equal to minus pi by two line को टच करते हुए दिखेगा। तो ये जो हमारा ब्लैक कलर से ड्रॉ किया हुआ है ये हमारा tan इनवर्स ऑफ एक्स का कर्व है।
अब अगर हम एक चीज़ देखें तो tan-1X का हमारा रेंज क्या है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। इसका माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू का मीनिंग क्या है हमारा, आइदर फोर्थ क्वाड्रेंट या फर्स्ट क्वाड्रेंट। तो x जब हमारा, ये जो हमारा x है, x जब हमारा पॉजिटिव होगा, ठीक है, x जब हमारा पॉजिटिव होगा तो ये हमारा कहाँ लाई करेगा, tan inverse of x first quadrant में। और x जब हमारा निगेटिव होगा तो tan इनवर्स ऑफ x कहाँ लाई करेगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में, ठीक है। मतलब अगर हम लोग tan इनवर्स ऑफ x को, tan इनवर्स ऑफ x को अगर हम लोग थीटा बोले तो जब x हमारा पॉजिटिव होगा तो थीटा फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, और x जब हमारा निगेटिव होगा तो थीटा हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा। तो हम लोग इसको छोटा सा चीज़ ध्यान रख के हम लोग प्रिंसिपल वैल्यू निकाल सकते। तो अगर हम लोग यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल के थ्रू देखें, अगर हमें tan इनवर्स ऑफ वन का वैल्यू निकालना है, tan इनवर्स ऑफ वन का वैल्यू निकालना है, इसे अगर हम लोग थीटा मानते हैं तो यहाँ से हमारा tan ऑफ थीटा क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। पॉजिटिव है फर्स्ट क्वाड्रेंट, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में tan थीटा वन कब देता है, जब ये हमारा एंगल क्या हो, पाई बाई फोर हो। अगर हम लोग tan inverse of minus root three की बात करें, tan inverse minus root three की बात करें, इसको अगर हम लोग थीटा माने तो यहाँ से हमारा tan थीटा क्या आ जाएगा, minus of root three. Negative है, निगेटिव के लिए कहाँ आएगा एंगल, फोर्थ क्वाड्रेंट में, और फोर्थ क्वाड्रेंट में tan थीटा हमारा माइनस ऑफ रूट थ्री कब देगा, minus of pi by three पे, ठीक है। अगर हम लोग थर्ड एग्जाम्पल को देखें, यहाँ पे हमारा क्या है, tan inverse two cos, tan inverse two cos two sine inverse of half, ठीक है। अगर हम लोग इस पार्ट को देखें, साइन इनवर्स ऑफ हाफ को देखें, तो इसको अगर हम लोग अल्फा मानते, अगर अल्फा मानते तो साइन अल्फा हमारा क्या आ जाएगा, वन बाई टू, ठीक है। साइन हमारा वन बाई टू कब देता है, अल्फा हमारा यहाँ से क्या आ जाएगा, pi by six first quadrant में। अगर हम लोग यहाँ पे पाई बाई सिक्स पुट करें तो ये क्या आ जाएगा, two cos two times of pi by six, ठीक है। यहाँ हमारा टेन इनवर्स है, ठीक। ये हमारा क्या आ जाएगा, थ्री से कैंसिल आउट हो गया, cos of pi by three, cos of pi by three क्या होगा, हाफ, टू इंटू हाफ क्या आ जाएगा, वन। तो ये हमारा क्या आ जाएगा ultimately tan inverse of one, और ये हमारा क्या आ जाएगा, पाई बाई फोर। ये ऑलरेडी हम लोग देखे अभी। अगर हम लोग फोर्थ एग्जाम्पल को देखें, tan inverse two cos two pi by three, ठीक है, tan inverse two cos two pi by three, ठीक है। और हम लोग cos of two pi by three को देखें, टू पाई बाई थ्री को हम लोग क्या लिख सकते हैं, pi minus pi by three, मतलब सेकेंड क्वाड्रेंट, और सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस हमारा क्या होता है, निगेटिव होता है, तो tan inverse two times of cos, इसको क्या लिखेंगे, pi minus pi by three, ठीक है। अब हमें पता है सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस निगेटिव होता है और पाई बाई थ्री पे ये हमारा हाफ देता है, तो ये हमारा क्या देगा, माइनस ऑफ हाफ, तो two times of minus half tan inverse of.
ठीक है, टू टू कैंसिल आउट होके ये हमारा क्या आ जाएगा, tan inverse of minus one. अब अगर इसका वैल्यू निकालें, इसको थीटा माने, टेन थीटा हमारा क्या आ जाएगा, माइनस वन, निगेटिव है, फोर्थ क्वाड्रेंट, और यह हमारा वन कब देता है, पाई बाई फोर पे, तो माइनस वन कब देगा, माइनस पाई बाई फोर पे, तो थीटा क्या आ जाएगा, माइनस ऑफ पाई बाई फोर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम लोग यहाँ पे लास्ट एग्जांपल को देखें तो अगर हमें ये तीन चार पाँच अगर एक साथ ऐड करके देता है, यहाँ मैंने तीन को ऐड किया है, चार पाँच छः कितना भी ऐड करके देगा, हम लोग क्या करेंगे, सारे पार्ट का इंडिविजुअल वैल्यू निकालेंगे और फिर उसको ऐड कर देंगे। अगर हम लोग यहाँ पे फर्स्ट पार्ट को देखें, फर्स्ट पार्ट हमारा क्या है, tan inverse tan of five pi by six, ठीक है, tan inverse tan of five pi by six को अगर हम लोग देखें, फाइव पाई बाई सिक्स को हम लोग क्या लिख सकते हैं, pi minus pi by six, ये हमारा क्या आ जाएगा, tan inverse tan of pi minus pi by six हो जाएगा। ये हमारा क्या हो जाएगा, minus of one by root three. क्यों? क्योंकि ये हमारा क्या है, tan of pi minus pi by six, tan हमारा सेकेंड क्वाड्रेंट में निगेटिव होता है और पाई बाई सिक्स पे वन बाई रूट थ्री देता है, तो ये हमारा सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या देगा, minus of one by root three. अब अगर इसका वैल्यू निकालें, इसको हम लोग थीटा माने तो हमारा यहाँ से टेन थीटा क्या आ जाएगा, minus one by root three, negative है फोर्थ क्वाड्रेंट, तो थीटा हमारा क्या आ जाएगा, minus of pi by six. अगर हम लोग सिमिलरली सेकेंड पार्ट को देखें, ये हमारा क्या आ गया, minus of pi by six. Second part को देखें, सेकेंड पार्ट हमारा क्या है, cos inverse of cos thirteen pi by six, cos inverse of cos thirteen pi by six. इसको अगर हम लोग देखें, हम लोग क्या लिख सकते हैं, कॉस इनवर्स, ठीक है, cos of thirteen pi by six को क्या लिख सकते हैं, two pi plus pi by six, first quadrant positive, और cos of pi by six हमारा क्या हो जाएगा, कॉस इनवर्स, ये हमारा क्या दे देगा, root three by two, positive है फर्स्ट क्वाड्रेंट, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, फिर से पाई बाई सिक्स आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्लस सेकेंड वाला पार्ट हमारा क्या दे रहा है, पाई बाई सिक्स दे रहा है। और थर्ड पार्ट को देखें तो ये हमारा क्या है, tan inverse sine of minus pi by two, minus pi by two पे साइन क्या देता है, माइनस वन, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, tan inverse of minus one. अगर इसको थीटा माने, टेन थीटा हमारा क्या आ जाएगा, माइनस वन, तो थीटा यहाँ से हम देखें अभी क्या हो जाएगा, minus of pi by four. क्यों? क्योंकि हमारा निगेटिव है फोर्थ क्वाड्रेंट, वन कब देता है पाई बाई फोर पे, तो माइनस वन कब देगा, माइनस ऑफ पाई बाई फोर पे, तो इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, माइनस पाई बाई फोर। हम फिर क्या करेंगे, इसको अलग से फिर से ऐड कर लेंगे। अब अगर हम यहाँ पे डोमेन की बात करें तो हमें दिख रहा है ये जो हमारा टेन इनवर्स ऑफ एक्स होता है, ये जो हमारा टेन इनवर्स ऑफ एक्स होता है, इसका हमारा डोमेन क्या है, आर है, मतलब हम बोल सकते हैं ये हमारा टेन इनवर्स एक्स हमेशा डिफाइन होता है। तो अब अगर हम यहाँ से एक फंक्शन लेते हैं f x is equal to tan inverse of g x, ठीक है, ये अब अगर हमारा एक फंक्शन है कि f x equal to tan inverse of g x, तो ये जी एक्स के हर एक वैल्यू के लिए हमारा एफ एक्स क्या होगा, डिफाइन होगा। तो हम लोग यहाँ से सीधा बोल सकते हैं कि जी एक्स हमारा जब भी डिफाइंड होगा तो हमारा एफ एक्स भी डिफाइंड होगा। तो हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं, domain of f is equal to domain of g, ठीक है। अगर हमें कोई भी फंक्शन दिया हो tan inverse of g x के फॉर्म में और हमें अगर इसका डोमेन पूछ रहा है तो हम क्या करेंगे, इसका डोमेन निकालेंगे और जो हमारा जी एक्स का डोमेन होगा वही हमारा tan inverse of g x का डोमेन होगा। जैसे अगर हमारे पास एक फंक्शन दिया हुआ है टेन इनवर्स ऑफ, ठीक है, tan inverse two x minus three, ठीक है, अगर हमें इसका डोमेन पूछता है तो हमें क्या करना है, इसका डोमेन निकालना है। ये हमारा जब भी डिफाइन होगा हमारा tan inverse of two x minus three भी डिफाइन होगा। अब हमें दिख रहा है टू एक्स माइनस थ्री हमारा ऑलवेज डिफाइन होगा क्योंकि ये पोलिनोमियल है, तो tan inverse of two x minus three भी हमारा ऑलवेज डिफाइन होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ से हम अगर डोमेन लिखना चाहें तो डोमेन हमारा यहाँ से क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम यहाँ से डोमेन निकाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो I hope यहाँ तक आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा और किसी को कोई भी किसी भी क्वेश्चन में अगर दिक्कत है तो comment section में पूछ सकता है। Thank you.